बिहार में चुनावी सरगर्मी के बीच सूबे के मुखिया नितीश कुमार ने बिना नाम लिए नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव पर बड़ा हमला बोला है जिए आपको बता दें कि सीम नितीश कुमार ने सोमवार को ट्वीट कर कहा जिने सब कुछ विरासत में हासिल हुआ उन्हें कर्म वीरों के तब के बारे में क्या पता हमने तो अपना सरवस्व बिहार की इस पावन धर्ती के लिए समर्पित कर दिया है सेवा करना ही हमारा धर आपको बता दें कि मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने ट्वीट कर कहा विकास सुशासन और बिहार की सम्रद्धी के लिए हमने काम किया है और आगे भी ये जारी रहेगा बिहार को विक्सित राज्य बनाने का संकल्प हमारा है और ये संकल्प निशित तोर पर हम पूरा कर बिहार उद्ध्यमी राज्य बनेगा बहतरीन इंफ्रास्ट्रक्शर और सुशासन से ही बिहार आत्म निर्भर होगा आपको बता दें मालूम हो कि बिहार विदान सभा चुनाओ के दूसरे चरण के मतदान से पहले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी बिहार के दौरे पर आ उसका आधार सुशासन है बिना सुशासन के बिहार का आत्म निर्भर बनना असंभव है गौर तलब है कि बिहार में पहले चरण का चुनाओ खत्म हो चुका है अब दूसरे चरण का मतदान 3 नवंबर को है और तीसरे चरण का मतदान 7 नवंबर को है वही मतों की गणना 10 न नुस्की रिपोर्ट